अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम से जुड़े MoneyLaundering मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने आज नवाब मलिक से पूछताछ के बाद महाराष्ट्र के मंत्री और NCP नेता नवाब मलिक को किया गिरफ्तार। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ पायल रावत और आप देख रहे हैं Prime News24. आठ घंटे की पूछताछ के बाद महाराष्ट्र सरकार ने मंत्री और NCP नेता नवाब मलिक को ED ने गिरफ्तार कर लिया है। नवाब मलिक ने ईडी कार्यालय से बाहर आते हुए हाथ ऊपर हिलाते हुए झुकेंगे नहीं जैसी मुद्रा में NCP कार्यकर्ताओं को इशारा किया, लेकिन उन्हें ईडी अधिकारियों ने मीडिया से बात करने का मौका नहीं दिया। मलिक पिछले कुछ महीनों से चर्चा में हैं, जब से उन्होंने एंटी ड्रग्स एजेंसी एनसीबी के मुंबई क्षेत्र के पूर्व निदेशक समीर वानखेड़े के विरुद्ध निजी और सेवा से जुड़े आरोप लगाए थे। मलिक के दामाद समीर खान को गत वर्ष मादक पदार्थ के एक मामले में एनसीबी ने गिरफ्तार किया था। आपको बता दें, अंडरवर्ल्ड की गतिविधियों और हवाला लेन देन के संबंध में ED ने 15 फरवरी को मुंबई में छापेमारी की थी और एक नया मामला दर्ज किया था। ऐसा कहा जा रहा है कि ईडी को रिमांड मिलने पर नवाब मलिक को मंत्री पद छोड़ना पड़ सकता है। पहले भी नवाब मलिक पर पूर्व मुख्यमंत्री फडणवीस ने गंभीर आरोप लगाए थे। नवाब मलिक की गिरफ्तारी के बाद महाराष्ट्र की सियासत गर्मा गई है। महाआघाड़ी सरकार के नेता केंद्र सरकार पर निशाना साध रहे हैं। शिवसेना के प्रवक्ता संजय राउत ने कहा कि केंद्रीय जांच एजेंसियों को गलत इस्तेमाल हो रहा है। संजय राउत ने कहा, केंद्रीय जांच एजेंसियों का दुरुपयोग हो रहा है। इसमें राजनीतिक बदले की भावना क्या है, ये सबको मालूम है। महाराष्ट्र में क्या हो रहा है, ये पूरा देश देख रहा है। ये कानून की लड़ाई है और राजनीतिक लड़ाई भी है। दोनों लड़ाई हम लड़ेंगे। अब ये मामला महाराष्ट्र की राजनीति में कितना भूचाल लाएगी, देखना होगा। Prime News24 के लिए पायल रावत की रिपोर्ट।